नंदू हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तो वाली बीमारी। ये सिगरेट कितने की है?
खर्चा इतना। दस रुपए की।
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे जिंदगी। हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो माहवारी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीद सकता है तू, एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी ये पीने में नहीं है, ये देने में है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं Nirmal Pathak के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi का रिव्यू। 40 की उम्र से पहले जो कम्युनिस्ट ना हुआ उसके पास दिल नहीं होता, और 40 के बाद भी जो कम्युनिस्ट रह गए उनके पास दिमाग नहीं होता। ये संवाद है उस नई सीरीज का जो सप्ताहांत ओटीटी सोनी लिव पर प्रसारित होना शुरू हुआ है। पीआर एजेंसी ने भी सबसे जूनियर स्तर के स्टाफ को इसके प्रचार प्रसार के लिए लगा रखा है, लेकिन सीरीज कमाल की है। शुरू से थोड़ा सुस्त चलती है, लेकिन फिर जब रफ्तार पकड़ती है और फिर ऋषिकेश मुखर्जी के सिनेमा की तरह एक एक किरदार को कुछ यूं खिलने का मौका देती है कि आपको हर किरदार अपने आसपास का लगने लगता है। और ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि यही तो असली भारत है। वेब सीरीज पंचायत के दूसरे सीजन के शोर में Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi असल ग्राम्य जीवन पर एक और महत्वपूर्ण टिप्पणी है। कुछ कुछ पंचायत के पहले सीजन जैसी सिर्फ 5 एपिसोड की ये सीरीज बिंज वॉच के बाद अपना असर देखने वाले पर देर तक बनाए रखती है। वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi की कहानी एक लेखक की कहानी है। पिता भी लेखक और माँ भी लेखक, लेकिन ये माँ यशोदा है और बेटा देवकी के पास लौट रहा है। रास्ते का संघर्ष पाकर बेटा घर आता है। अपने छोटे भाई से पटरी ना बैठ पाने के चलते 24 साल पहले शहर चले गए बड़े भाई का बेटा। चचेरा भाई उसे राम कहता है और खुद को लक्ष्मण। इलाके के विधायक अब सांसद बनते जा रहे हैं। छोटे की नजर उनसे खाली हो रही कुर्सी पर है। विधायक बनने के सपने देखने वाले युवा गांवों में अपना रुआब बनाने के लिए कुछ ऐसा करते हैं, उसकी असल झलक दिखाते दिखाते सीरीज संयुक्त परिवारों के अंतर्जाल के ताने बाने खोलने लगती है। भाइयों के यहाँ रह रही एक बुआ भी है, बाबा हैं, जिन्हें अपने बड़े बेटे के जाने का गम अब भी खाए जा रहा है। छोटे भाई के तीन चार दोस्त हैं और वो माँ जो अब भी अपने सिंदूर और मंगलसूत्र की दमक लौटने का इंतजार में है। Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi जैसी वेब सीरीज दूसरों के बताए जाने पर ही देखी जाएगी और दिक्कत ये है कि बड़े निर्माताओं की वेब सीरीज के लिए आसमान सिर पर उठाए रखने वाले ओटीटी के लिए ऐसी वेब सीरीज के लिए प्रचार प्रसार को खास तवज्जो देते नहीं है। पर सोनी लिव की वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi प्राइम वीडियो की सीरीज पंचायत के दूसरे सीजन से बेहतर बन पड़ी है। 24 साल बाद घर लौटा बेटा जब परिवार वालों से तंग आकर वापस शहर जाने को होता है, माँ कहती है, छोड़ के गईल आसान होला, रुख के बदले मुश्किल। लगता है जैसे देश के सारे गांवों की माएँ अपने बेटों से गांवों में रहने की विनती कर रही हैं कि बेटों रुको, तुम्हारी जरूरत शहर से ज्यादा यहाँ गांव में है। शूटिंग इस वेब सीरीज की भी मध्य प्रदेश में ही हुई है, लेकिन कहानी ये बिहार की है। कहानी में माँ और बुआ ठेठ भोजपुरी बोलते हैं तो कहानी का धरातल और मजबूत होता है। 24 साल से अपने पति और बेटे का इंतजार करती संतोषी माँ के किरदार में अलका अमीन ने इस वेब सीरीज में दिल जीते हैं। समंदर की लहरों जैसी इधर उधर भटकती कहानी के बहाव में उनका किरदार सीरीज को लंगर सरीखा साधे रहता है। इस पर्दे पर जितनी देर नहीं दिखती हैं, दर्शक बेचैन रहता है। बुआ बनी गरिमा सिंह की सहजता इस कहानी का मस्तूल है। निभा बनी तनिष्का और रीना बनी स्तुति और गीतांजलि के किरदार में इशिता। कहानी का हर महिला किरदार अपने अपने मन की पीड़ा दबाए हुए बैठा है। हर एक को एक कंधे की तलाश सी दिखाई देती है। और इस सीरीज का कंपास है Nirmal Pathak और आतिश पाठक का रिश्ता। बाहर से आने वाले बड़े भाई के लिए जान निछावर करने वाले तैयार रहने वाला है ये छोटा भाई। बड़े के पैर जमीन पर पड़ने से पहले ही चप्पल पहना देने वाले छोटे भाई के अपने सपने हैं। उसे विधायक बनना है, पिता का साथ मिला हुआ है और इलाके के सांसद का भी। वैभव तत्ववादी बड़े भाई की गरिमा लिए हुए दिखाई देते हैं और आकाश मखीजा छोटे भाई से उतावलापन। दोनों की जुगलबंदी सीरीज की जान है। चाचा बने पंकज झा और सांसद बने विनीत कुमार कहानी में तनाव लाकर इसे ताने रखने का बढ़िया काम कर रहे हैं। और इन सब के बीच कुमार सौरभ, तरुण कुमार भी अपनी कला दिखा ही देते हैं। एक जगह लबलबिया कहता है, बड़का लोगन के घर में हमको पहली बार चाय मिला तो हम उसी में खुश हो गए। कप चीनी मिट्टी का है, अब इस पर ध्यान ही नहीं गया। ये इस सीरीज की अंतर्धारा है। वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi लेखन निर्देशन और सब बढ़िया है, लेकिन अरसे बाद किसी वेब सीरीज में कमाल का साउंड डिजाइन करने वाले अनिल कुमार कोन कांडला विशेष उल्लेख के हकदार हैं। आग में जलती लकड़ियों के चपेटे से लेकर गांव की एक एक प्राकृतिक आवाज उन्होंने खूबसूरती से संजोई है। सिनेमेटोग्राफी में ड्रोन का इस्तेमाल इधर खूब बढ़ रहा है, इससे धरातल का विस्तार भी अच्छा दिखता है, लेकिन इसका ज्यादा इस्तेमाल दर्शक को भटकाता हुआ नजर भी आ रहा है। बक्सर के किसी गांव में 24 साल पहले के दंपत्ति का पसंदीदा गाना कोई हिंदी खड़ी बोली का गाना होगा, ये खटकता रहता है। हर संवाद भोजपुरी में बोलने वाली माँ का उसे साथ साथ गाते दिखना भी सही नहीं लगता। लेकिन ऐसी छोटी मोटी दिक्कतों के बावजूद वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi का अपना एक प्रवाह है और ये प्रवाह आखिर तक बांधे रखने में कामयाब हो जाता है। इसे बनाने वाले इस कहानी में बहुत कुछ कहना चाहते हैं, उसके चलते कहीं-कहीं संतुलन गड़बड़ाता भी है, लेकिन सीरीज के दूसरे सीजन में इसकी साज संभालना भी उम्मीद आखिरी तक बनी रह जाती है। हिंदी हृदय प्रदेश की कहानियों को वहां की मिट्टी की खुशबू और किरदारों के तेवर के साथ पेश करना बिल्कुल श्रीलाल शुक्ला की राग दरबारी को पढ़ने जैसा चाहिए। इस पैमाने पर वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi बिल्कुल खरी उतरती दिखाई दी। पहला मौका मिलते ही इसे बिंज वॉच कर डालिए। तो दोस्तों, आपको हमारा ये रिव्यू कैसा लगा, आप अपने जवाब हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अभी के लिए विदा चाहेंगे, अगले वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। जय हिंद।